Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां जिले की उत्पाद पुलिस ने उजियारपुर थाना क्षेत्र के चांद चौर गांव में रविवार 11 अगस्त को छापामारी कर एक राजनीतिक दल के नेता को बहत्तर लीटर अवैध विदेशी शराब के साथ गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया। गिरफ्तार शराब धंधेबाज की पहचान उजियारपुर थाना क्षेत्र के चांद चौर मध्य पंचायत स्थित वार्ड एक निवासी स्वर्गीय लक्ष्मी सिंह के 40 वर्षीय पुत्र कमलेश कुमार उर्फ कमलेश कुशवाहा के रूप में की गई है। इस बाबत जानकारी देते हुए उत्पाद निरीक्षक कुमार गौरव ने बताया कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि उजियारपुर थाना क्षेत्र के चांद चौर मध्य पंचायत के वार्ड संख्या एक के रहने वाले कमलेश कुशवाहा नाम का एक व्यक्ति काफी दिनों से अवैध विदेशी शराब का कारोबार कर रहा है। सूचना मिलने के बाद जब सूचना का सत्यापन करने उजियारपुर थाना क्षेत्र के चांद चौर मध्य पंचायत स्थित उक्त धंधेबाज के घर पहुंचे तो सूचना सत्य पाया गया। इस दौरान शराब धंधेबाज कमलेश कुमार उर्फ कमलेश कुशवाहा के घर से छियानवे बोतल में बंद कुल बहत्तर लीटर ब्लैक टाइगर नाम का विदेशी शराब बरामद करते हुए शराब धंधेबाज कमलेश कुमार को भी गिरफ्तार कर लिया गया, जिससे पूछताछ किया जा रहा है। आपको बता दें कि गिरफ्तार व्यक्ति वैसे राजनीतिक दल के जिला सचिव बताए जा रहे हैं, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अभी तक कुल तीन राजनीतिक दल का विलय अन्य दलों में कर चुका है और उस राजनीतिक दल का राष्ट्रीय अध्यक्ष अक्सर बिहार के काराकट लोकसभा क्षेत्र से अपना किस्मत आजमाता रहा है। हालांकि कमलेश कुमार उर्फ कमलेश कुशवाहा के घर से विदेशी शराब मिलने और उसकी गिरफ्तारी के बाद उजियारपुर प्रखंड क्षेत्र में अटलों का बाजार गर्म हो गया है। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
वो अरे पंखा बंद कर।